हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही कमाल के kichan tips जो कि आपके काम को बेहद आसान बनाएगा। तो बिना देर के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन टिप में देखेंगे, राजमा रात को नहीं भिगा पाए हैं तो परेशान न हो। आप राजमा और पानी के साथ कुकर में चिकनी सुपारी डालकर तीन सीटी लगाएँ, फिर कुकर थोड़ा ठंडा होने पर उसका ढक्कन खोलें और एक ट्रे आइस क्यूब डालकर तीन चार सीटी और लगाएँ, राजमा अच्छे से गल जाएँगे। और सेकेंड नंबर टिप में देखेंगे, राजमा या उड़द की दाल पकाने के बाद के लिए पानी उबलते समय नमक न डालें, इससे वह जल्दी पकेगा पकेगा और नमक आप पकने के बाद डालें। और थर्ड नंबर टिप में देखेंगे, दाल बनाते समय झाग बनने के बनने और दाल को बर्तन से बाहर छलक जाने से बचने के लिए पानी के साथ एक चम्मच घी डाल दें। बर्तन के ऊपर लकड़ी का चम्मच या पलटा रखने से भी दाल बाहर नहीं गिरेगी। और फोर्थ नंबर टिप में देखेंगे, पूरिया खस्ता बनाने के लिए आटा गूंथते समय उसमें एक चम्मच सूजी या चावल का आटा मिला दें। और फाइव नंबर टिप में देखेंगे, आटे में एक छोटी चम्मच चीनी डालकर गूंथने से पूरियाँ फूली फूली बनेगी। और सिक्स नंबर टिप में देखेंगे, अगर आप आटा फ्रिज में रखने वाली हैं तो उसके ऊपर घी लगा लें और फिर उसे ढक्कन ढककर फ्रिज में रखें, आटा ताज़ा बना रहेगा। और सेवन नंबर टिप में देखेंगे, एक बार आटा गूंथ लेने के बाद अंत में घी डालकर उसे दोबारा गूंथ लें, इससे आटा जल्दी सूखता नहीं है। और एट नंबर टिप में देखेंगे, तंदूरी चपाती आप नरम बनाना चाहती हैं तो उसका आटा गूंथते समय उसमें दही मिला लें और आटा तैयार करने के लिए गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। और नाइन नंबर टिप में देखेंगे, मूली का पराठा के लिए स्टफिंग में नमक तब डालें जब आप पराठा बनाने के लिए तैयार हों। और टेन नंबर टिप में देखेंगे, फटे हुए दूध से पनीर बना लेने के बाद आप बचे हुए पानी से आटा गूंथें, तंदूरी चपाती बहुत नरम बनेगी। और इलेवन नंबर टिप में देखेंगे, पनीर को नरम करना हो तो गर्म पानी में नमक मिलाएँ और उसमें पनीर को 10 मिनट के लिए रख दें। और ट्वेल्व नंबर टिप में देखेंगे, चावल पकाने के दौरान उबलते पानी में नींबू का रस मिला लें, इससे चावल खिले खिले सफ़ेद और टेस्टी बनेंगे। और थर्टी नंबर टिप में देखेंगे, प्याज को फ्राई करने के दौरान उसमें हल्की सी चीनी मिला देने से वो जल्दी ब्राउन हो जाते हैं। और फोर्टी नंबर टिप में देखेंगे, एक कप नारियल पानी में दो ब्रेड के स्लाइस और एक चम्मच चीनी डालकर ब्लेंड कर लें। इससे इडली के एक घोल में मिलने से खमीर अच्छा उठता है। और फोर्टीन नंबर टिप में देखेंगे, दही जमाने के लिए यदि आपके पास जामन नहीं है तो आप दूध में एक हरी मिर्च डालकर रख दें, दही जम जाएगा। और सिक्सटी नंबर टिप में देखेंगे, प्याज को काटने से पहले कुछ देर फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से प्याज काटने के दौरान आंसू नहीं आएंगे। और सेवेंटी नंबर टिप में देखेंगे, चीज़ को कसने के दौरान वे चिपक जाते हैं। इससे बचने के लिए आप कद्दूकस करने वाले पर थोड़ा तेल लगा लें तो नहीं चिपकेगा। और एटी नंबर टिप में देखेंगे, दाल के चीले बनाते समय घोल में दो बड़े चम्मच चावल का आटा मिला लें, इससे चीले कुरकुरे बनेंगे। और नाइन्टी नंबर टिप में देखेंगे, चावल बनाने के बाद बचे हुए पानी माड़ में नींबू का रस मिला लें। अब इसे बालों में लगाकर आधे घंटे तक रखें और फिर सिर धो लें। इससे आपके बाल चमकदार और मुलायम हो जाएंगे। और ट्वेंटी नंबर टिप में देखेंगे, इडली डोसे का बैटर खट्टा हो जा गया हो तो इसमें नारियल का दूध मिला लें, खट्टापन हट जाएगा। और ट्वेंटी वन नंबर टिप में देखेंगे, कटे हुए सेब को काला होने से बचने के लिए उसमें ऊपर नींबू लगा दें। और ट्वेंटी टू नंबर टिप में देखेंगे, अगर नींबू ज़्यादा कड़ा हो तो कुछ देर के लिए गर्म पानी में डुबोकर रख दें। इसके बाद नींबू काटने से आपको ज़्यादा रस मिलेगा। और ट्वेंटी थ्री नंबर टिप में देखेंगे, चीनी के डिब्बे में छः सात लौंग डाल दें, इससे चीनी में चींटियां नहीं लगेंगी। और ट्वेंटी फोर नंबर टिप में देखेंगे, मिर्च के डिब्बे में थोड़ी सी हींग डाल दें, इससे मिर्च की उम्र बढ़ जाएगी। और ट्वेंटी फाइव नंबर टिप में देखेंगे, फर्श को चमकाने के लिए एक कप सिरका में गर्म पानी डालकर फर्श को साफ करने से फ्लोर चमक उठेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching my video. Bye bye, take care.